Hello students, welcome to my channel, Learn Programming Language C Language की इस सीरीज में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम आपको कुछ टॉपिक कवर करने वाले हैं जैसे आपको ये जानने को मिलेगा इस लेक्चर में कि हमारा C Language की कोडिंग की सुरुवात कौन से लाइन से होती है तो हम लोग इसके बारे में जानेंगे डीटेल से फिर उसके बाद हम लोग जानेंगे की हमारे C Language में Main Function का क्या यूज है आखिर Main Function हम लोग को C Language में क्यों यूज किया गया है इसके बारे में जानेंगे और हम सुरुवात करते हैं कि हमारा C Language का First Line आखिर H include stdio.h extension.h ही क्यों लिखा जाता है तो हमारा ये पहले से ही C Language में Default किया गया है कि ये Line को लिख कर ही हम C Language की सुरुवात करते है कोडिंग की सुरुवात करते हैं ये हमारा H include आपका greater than less than के sign के अंदर लिखा हुआ है stdio.h इसका मतलब होता है standard input output.h मतलब होता है header file मतलब standard i से input, o से output और हमारा header file में ये प्रोग्राम को बनाया जाता है ये प्रोग्राम को रखा जाता है, run किया जाता है, compile run किया जाता है तो हम लोग का C program में हम लोग जानगे कि आखिर stdio.h का meaning क्या है standard input output header file and C program में कोई भी program को हम लोग save करने से पहले extension.c के नाम से पहले save किया जाता है तब ही वो प्रोग्राम हम लोग का compile और run करेगा ये हम आपको अच्छे तरीका से करके दिखा देते है अब हम आ जाते हैं हमारा program coding का सुरुवात stdio.h से कैसे होता है ये हमारा C++ खुल open हो चुका है अब हम लोग देखते हैं कोई भी program को coding का सुरुवात हम किस प्रकार से करेंगे हम पहले file में जाते हैं फिर new में जाते हैं फिर हमारा आ जाते हैं हम source file में source file में हम क्योई भी program में देखे हमारा ये खुल गया है यहाँ पर लिखा हुआ है untitled one अब हमको यहाँ पर title देना यानि ये file को हमको save करना है और ये save हम किस प्रकार से करेंगे हम फिर से जाएंगे file में फिर आपका हम जाएंगे save as में फिर save as में हम जाएंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि untitled मेरा one लिखा हुआ है तो इसमें हम कोई भी code save कर सकते हैं जिस प्रकार से हम save करते हैं code dot .c तो extension.c से हमारा ये save हो चुका है तो इसको save कर लेंगे तो हमारा यहाँ पर ही file खुल जाएगा तो कोई भी code का सुरुवाद अब हम कैसे करेंगे तो हम पहले ही बता चुके है कि हमारा कोई recording का सुरुवाद होता है hatch include आपका hatch include ये आपका सारा small में रहेंगे hatch include stdio.h अब ये stdio.h ये हम लिख करके हमारा कोई भी program का सुरुवाद करते है कोई भी coding का सुरुवाद हम करते हैं अब हमने ये देख चुका है कि coding का कोई भी program का code को सुरुवाद करने से पहले हम उसमें save करते हैं extension.c के साथ उस program को हम save करते हैं अब हम लोग जानेंगे कि what is main function आखिर ये main function क्या है और main function का c language में क्यों इसका use किया गया है ये main जो bracket में लिखा जाता है main ये एक function है मतलब ये define करता है आगे का statement हमारा किस प्रकार से execute हो रहा है और आगे का program मेरा जितना भी statement है इसी main function के अंदर सारे statements हमारे लिखे जाते है function का तो हमारा ये क्या जानते है कि main function main एक function है a function is nothing but a set of statement मनि ये एक set of statement है मतलब हमारा जितना भी statement आ जाता है coding में कि कौन सा statement कब execute होगा step by step हम जो statement लिखते है instruction देते है actually में जो instruction हम देते है वो हमारा जो statement है वो set of instruction जो है set of statement जो है वो हमारा main function के अंदर लिखा रहता है तो हमारा main function कोई भी main function के अंदर ही कोई भी instruction को हम दे सकते है उसके बाद हमारा कोई भी statement curl bracket के अंदर नीचे उसके नीचे अंदर लिखाता है फिर उसके बाद हमारा कोई भी program execute करता है मतलब compile और run करता है और यह हमारा जिस प्रकार से अगर हम int main लिखते हैं यहाँ पर तो हमारा function देता है कि यह int type का है यानि integer type का है तो यह value integer ही return करेगा तो यह value अगर हम int type करेते हैं तो यह खुद बाखुद हमारा यह defaulted है यह return 0 करता है मतलब हम आगे इसके बारे में details से जानेंगे हम अभी बस इतना ही समझ लिजिए कि कोई भी program में जिस प्रकार का वो program होगा अगर integer type होगा तो हमारा value integer ही return करेगा ठीक है अगर यह वाइड type रहेंगे तो हमारा return कुछ नहीं करेगा तो हम यह जान लेते हैं अच्छा तरीका से कि हमारा main function का क्या use है यह main function है इसके अंदर ही सारा statement को लिखा जाता है सारा statement इसी के अंदर होता है मतलब main function फिर curl bracket के अंदर हम सारा statement लिखे रहता है तो यह सारा statement किसके अंदर आया main function के अंदर आया है इसे लिए main function को define किया जाता है अब हम देखेंगे कि इसको depc में हम किस प्रकार से लिखेंगे अब हम coding में चले आया है जहां पर हमारा लिखा हुआ है h include hddiu.h अब इसके बाद हमारा दूसरा line हो जाता है int main और ये bracket इसके बाद हमारा curl bracket आता है उसके बाद हम को भी मतलब statement यहां पर type कर सकते हैं तो हमारा ये हम जान गए कि हमारा int type है तो int type return करेगा अगर हम यहां पर void type लिख देता है void menu लिख देता है तो हमारा ये void type मतलब ये void है हमारा ये कुछ return नहीं करेगा तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हमने जाना कि हमारा कोडिंग का सुरुआत किस लाइन से होता है और हमारा main function का क्या use है तो आज का वीडियो लेक्चर मेरा यहीं पर समाप्त होता है इसके next का वीडियो लेक्चर आपको next वीडियो आपको मिल जाएंगे आप मेरा चैनल को प्लीज सस्क्राइब कीजिए सेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए ताकि हम और भी वीडियो इस कोडिंग लेक्चर पे बना सके और ठैंक यू फ्रेंड्स